फिरोजबाद के थाना रामगड क्षेत्र के अंतरगत चनुरा रोड पर एक सराफा की दुकान का शटर काट कर चोरी का मामला प्रकाश में आया है मामला रामगड क्षेत्र के अंतरगत चनुरा रोड ज्वेलर्स की दुकान का है जिसमें थाना उत्तर क्षेत्र के अंतरगत गांधी नगर निवासी उमेश चंद्र वर्मा की शाम ज्वेलर्स के नाम से सोने चांदी की दुकान थी बिती रात रोजाना की तरह दुकान बन करके उमेश चंद्रवर्मा अपने घर चले गए थे सुबह तरके जा कर देखा तो उनके होश उड़ गए उनको सुचना मिली थी कि आपकी दुकान का शटर कटा हुआ है और चोरी हो गई है उन्होंने ततकाल घटना की सुचना पुलीस को दी मौके पर पहुची पुलीस ने मामले को देखते हुए मौके का माइना की जांच की मिस चंद्रवर्मा ने मिडिया को अवगत कराया कि हमारा इस चोरी में 30 ग्रैम सोना और धाई किलो चांदी वह केस बदमाश ले गए रामगर छेतर में ग्राम चिनौरा में एक ज्वेलर्स के दुकान में बीती राज चोरी हो गई है जिसमें उनके द्वार बताया गया कि लगभग 3 तौला सोना और लगभग 2 किलो चांदी उनकी चोरी हो गई है उग संदर में तत्काल मुकद्णापन पपन जिकत कर दिया गया है और समस्त संबंदी तर्धिकारियों द्वारा मौका मौहना किया गया त्विल जोहित द्वारा भी मौका मौहना किया गया कुछ तत्र प्राप्तुएं हैं सेगरी घटना का नाउन कर आशक बिली करवे की जाएगा फिरोजाबाद से रिहान अली की रिपोर्ट